हेलो my foodies, आशा करती हूँ आपको कल की चाट पापड़ी की रेसिपी काफ़ी पसंद आई होगी, जिसमें हमारे इमली की चटनी और हरी चटनी की रेसिपी अधूरी रह गई थी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जानी थी। तो चलिए आज हम वो रेसिपी पूरा करते हैं इन दोनों रेसिपीज़ को बनाने के साथ। सबसे पहले हम बनाएँगे इमली की चटनी, जिसमें मैंने ली है 250 ग्राम इमली, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद हम इसको एक बड़े बर्तन में डालकर गैस पर रख देते हैं, जिसमें मैंने पानी डाला है लगभग डेढ़ ग्लास। उसी के साथ मैं यहाँ पर चार खजूर इसमें डाल दूँगी बीज निकाल कर। साथ ही यहाँ पर हम ऐड करेंगे शक्कर या गुड़। यहाँ पर मेरे पास गुड़ अवेलेबल नहीं है तो मैंने शक्कर डाली है, वो हमें 250 ग्राम ही डालना है। साथ ही जब ये बॉईल होने लगे तो इसमें एक चम्मच लाल मिर्च और नमक स्वादानुसार आपको ऐड कर देना है और इसको बॉईल होने के लिए रख देते हैं। हमें इसे मीडियम टू लो हीट पर पकते रहने देना है और जब तक ये पकती है तब तक हम हरी चटनी बनाते हैं। हरी चटनी के लिए मैंने यहाँ पर लिया है हरा धनिया और जितना हम हरा धनिया लेंगे उसका आधा हम लेंगे पुदीना पत्ता। ये हमें एक मिक्सी के जार में डाल लेना है। साथ ही मैंने पाँच से छः छोटे छोटे अदरक के टुकड़े लिए हैं और पाँच से छः मैंने हरी मिर्च ली है। उसी के साथ मैं इसमें नमक ऐड कर देती हूँ स्वाद अनुसार और साथ ही मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी, जो कि बड़ी चम्मच आधा डालनी है हमें। आप देख सकते हैं मैंने आधा चम्मच चीनी डाली है और साथ ही दो चम्मच मैंने डाला है सरसों का तेल। और इसमें अब मैं ऐड करती हूँ पानी, जो कि हमें दो से तीन चम्मच डालना है। आप मैक्सिमम छः चम्मच तक डाल सकते हैं। और उसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं कि किस, कितना अच्छा और स्मूथ पेस्ट हमारा बना है चटनी का, जिसको हम एक जार में निकाल कर रख लेते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारी चटनी कैसी बनी है इमली की। तो ये देखिए, इमली की चटनी में इमली का पूरा पल्प निकल चुका है। अब हम इसको छानते हैं। हम एक बड़ी छलनी में इसको लेकर और इसका पल्प निकाल लेंगे और छान कर जो हमारे पास इमली बचेगी, क्योंकि पूरा उसका पल्प नहीं निकल पाएगा, इसको हम गोलगप्पों का पानी बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसमें तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने आधा चमचा लिया है सरसों का तेल, जिसमें मैंने खड़ी मिर्च डाली है लाल, और साथ ही मैंने आधी मुट्ठी डाली है यहाँ पे kishmish. और जब ये kishmish हमारी फूलने लगती है तो साथ ही हम इसमें थोड़ा सा हींग और आधा चम्मच जीरा ऐड कर देते हैं। और जब ये चटकने लगते हैं तो इसमें हम डाल देते हैं पानी। पानी आपको देखना है कि कितना डालना है, क्योंकि जो हमारी इमली की चटनी है वो थोड़ा गाढ़ी थी, तो उसके अकॉर्डिंग उसमें और कितना पानी डल सकता है। मेरी चटनी में सिर्फ आधा ग्लास पानी ही डलेगा, तो मैंने ये छोटा ग्लास लिया है पानी का। और जब ये पानी बॉईल होने लगता है तो हम इसमें इमली की चटनी को डाल देते हैं। साथ ही इसमें मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं magaz के बीज, जिससे जो हमारी चटनी है वो काफ़ी टेस्टी लगेगी। ये देखिए, मैंने जो पूरा पल्प निकाला था इमली का वो इसमें डाल दिया है। और डालने के बाद जब हम इसको चलाएंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो पल्प था वो कितना गाढ़ा था और पानी में मिलने के बाद उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल ठीक हो गई है।
अब हम इसको उबलने देंगे और उबलने के बाद हमें सिर्फ इसको दो से तीन मिनट तक ही उबाल देना है, क्योंकि पल्प हमारा अच्छे से पक चुका था। हमें सिर्फ जो कच्चा पानी डाला है वो जिससे अच्छे से पक जाए, इसलिए इसमें दो मिनट का उबाल देना है। तो फ्रेंड्स, चटनी बनाकर अपनी कल की रेसिपी पूरी कीजिए और इन्जॉय कीजिए। और हाँ, लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.